Radha Soami Satsang Beas की पुस्तक Paltu Sahib Ke Purvaj Sant की ऑडियो रिकॉर्डिंग। ऑडियो कॉपीराइट 2023 Radha Soami Satsang Beas, सर्वाधिकार सुरक्षित। Paltu Sahib Ke Purvaj Sant, लेखक डॉक्टर टी आर शंगारी, प्रकाशक D K Sikri, secretary Radha Soami Satsang Beas, Dera Baba Jaimal Singh, Punjab, Bharat. Copyright 2021 Radha Soami Satsang Beas, सर्वाधिकार सुरक्षित। पहला संस्करण 2021। विषय सूची। Prakaashak Ki Or Se, लेखक की ओर से, जीवन परिचय, उपदेश, चुनी हुई वाणी, उपसंहार। Prakaashak Ki Or Se. परमात्मा ने जब से सृष्टि की रचना की है और सृष्टि के संचालन के लिए संपूर्ण विधान बनाया है, तभी से उसने जीवात्मा का परमात्मा से मिलाप का साधन और मार्ग भी निश्चित कर दिया है। जीवों को इस साधन और मार्ग का ज्ञान देने का कार्य परमात्मा ने संतों को सौंपा है। इसी उद्देश्य को पूरा करने के लिए संतजन युगों से इस संसार में आते रहे हैं और यह सिलसिला तब तक चलता रहेगा जब तक यह सृष्टि कायम है। संत जीवों को परमार्थ के सच्चे, शाश्वत और कभी न बदलने वाले मार्ग का ज्ञान देकर उनकी सहायता करते हैं और उनका मार्गदर्शन करके परमात्मा से मिलाप कराने की जिम्मेदारी खूब निभाते हैं। भारत में सदियों से ही ऋषि मुनियों और गुरुजनों की परंपरा चली आ रही है। इसी प्रकार अन्य देशों में भी समय-समय पर संत महात्मा आते रहे हैं। इन संत महात्माओं के रूहानी उपदेश को संत मार्ग, परमार्थ या गुरुमत कहकर समझाया गया है। भक्ति के मार्ग पर किसी विशेष जाति, क्षेत्र अथवा धर्म का अधिकार नहीं है। जो भी सच्ची रूहानियत का अभिलाषी है, वह संतों की शरण में जाकर उनसे अंतर्मुख साधना का भेद लेकर इस मार्ग पर चल सकता है। उत्तरी भारत में बावरी पंथ के नाम से प्रसिद्ध संत परंपरा का आरंभ बावरी साहिबा से हुआ है, जो कबीर साहिब, गुरु नानक साहिब, दरिया साहिब और नामदेव जी आदि संतों की तरह पूर्ण संत हुई हैं।
पूर्ण संत सतगुरु अक्सर देह त्यागने से पहले अपना उत्तराधिकारी नियुक्त कर देते हैं, क्योंकि परमार्थ का सच्चा ज्ञान और मार्गदर्शन केवल देहधारी सतगुरु से ही प्राप्त किया जा सकता है। सैकड़ों वर्षों से चली आ रही बावरी साहिबा की इस गुरु शिष्य परंपरा में अनेक संत हुए हैं, जिनमें यारी साहिब, बुल्ला साहिब, गुलाल साहिब, भीखा साहिब, जगजीवन साहिब, दूलनदास जी और गोविंद साहिब शामिल हैं। इन संतों की वाणी पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। यह ऑडियो पुस्तक इनके जीवन, उपदेश और वाणी पर आधारित है। इन संतों का भी यही उपदेश है कि प्रभु प्राप्ति का सच्चा साधन नाम भक्ति है, जिसका ज्ञान देहधारी सतगुरु की शरण में जाकर ही प्राप्त हो सकता है। गोविंद साहिब के शिष्य पलटू साहिब का संबंध भी इसी संत परंपरा से है। Radha Soami Satsang Beas के प्रकाशन विभाग की ओर से पलटू साहिब के जीवन, उपदेश और वाणी से संबंधित पुस्तक पहले ही प्रकाशित की जा चुकी है, जिसे संगत ने बहुत पसंद किया है। यह ऑडियो पुस्तक भी लेखक ने बड़े प्रेम और परिश्रम से तैयार की है। आशा है कि यह ऑडियो पुस्तक श्रोताओं के लिए लाभकारी सिद्ध होगी और श्रोताओं को यह समझने में भी सहायता मिलेगी कि संत चाहे किसी भी देश, काल, जाति और धर्म से संबंध रखते हों, वे परमात्मा से मिलाप के एक ही साधन तथा मार्ग का उपदेश देते हैं। D K Sikri, secretary, Radha Soami Satsang Beas, Dera Baba Jaimal Singh, जिला अमृतसर, पंजाब।